सो, दोस्तों, हम वापस आ चुके हैं English का Daily Dose day three expressing emotions में। आज हम एक्सप्रेस करने वाले हैं अपने बहुत सारे इमोशंस, लेकिन हिन्दी में नहीं, English में। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो आज का हमारा सबसे पहला इमोशन है excitement, यानी कि उत्साह। तो excitement को हम English ईडियम के थ्रू कैसे डिस्क्राइब करेंगे, चलो देखते हैं। सबसे पहला ईडियम जो हम यूज करेंगे इज ऑन क्लाउड नाइन, यानी कि मैं सातवें आसमान पे हूं। एग्जाम्पल देखते हैं। I am on cloud nine after getting the job offer. कई बार हमारे साथ होता है जब हमें एक नया जॉब ऑफर मिलता है, हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। उस excitement में हम इस ईडियम को यूज कर सकते हैं ऑन क्लाउड नाइन, मैं सातवें आसमान पर हूँ। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट इमोशन है happiness, यानी कि खुशियाँ। जब भी हम बहुत ज़्यादा खुश होते हैं ना, तो हिन्दी में हम कहते हैं आज मैं चांद पर हूँ। इसका लिटरल मीनिंग ये नहीं है कि हम चांद पे चले गए, ये अपनी खुशी को जाहिर करने का एक तरीका है। ओवर द मून, ये है हमारा ईडियम जिसका मतलब होता है आप बहुत ज़्यादा खुश हो। एग्जाम्पल देखते हैं। She was over the moon when she heard the good news. जैसे उसने गुड न्यूज़ सुना, अच्छी खबर सुनी, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई एंड उसी खुशी को डिस्क्राइब कर रहे हैं हम ओवर द मून ईडियम से। हमारा अगला इमोशन है sadness, अपने दुख को जाहिर करना। वेल, इसके लिए मैंने चुना है down in the dumps idiom. ये एक फीलिंग है अपने sadness को बताने की। चलो एग्जाम्पल देखते हैं। After the breakup he is been feeling down in the dumps. Breakup के बाद वो बहुत सैड फील कर रहा था। हमारा अगला इमोशन है anger, यानी कि अपने गुस्से को एक्सप्रेस करना, जिसके लिए हम यूज करेंगे सबसे सिंपल ईडियम सीइंग रेड, यानी कि गुस्सा हो जाना। एग्जाम्पल देखते हैं। His rude comment made me see red. उसके रूड कमेंट की वजह से मैं गुस्सा हो गई। नेक्स्ट इमोशन है confusion, जहां पे आपको बिल्कुल समझ नहीं आता क्या हो रहा है, तो उसके लिए हम यूज करेंगे इस फ्रेज का ऑल एट सी, यानी कि मैं टोटली कंफ्यूज्ड हूँ। Example, I am all at sea with our new assignment, I just can't understand it. तो मेरा जो नया असाइनमेंट है वो बहुत कंफ्यूजिंग है और मुझे वो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। अगला इमोशन है love, यानी कि प्यार, जिसके लिए हम इस सिंपल ईडियम का यूज कर सकते हैं हेड ओवर हील्स, यानी सर से पैर तक प्यार में डूबे होना। Example, Neha is head over heels in love with Rohit. Neha पूरी तरह से दिलो जान से रोहित से प्यार करती है। दोस्तों, आई होप आपको English लेसन्स में मजा आ रहा है। अगर आप इसी तरह से बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक English सीखना चाहते हैं तो आप हमारे मेंटोर्स के गाइडेंस में लाइव सेशन के थ्रू English सीख सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को फिल करो या दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करो। सो, हमारा अगला इमोशन है fear, यानी कि डर।
तो इसके लिए जो ईडियम हमने यूज किया है वो है scared out of one's wits. सुनने में थोड़ा डरावना लग रहा होगा, मैं आपको इसे और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई करके बता देती हूँ। कई बार हमें हिंदी में कहना होता है कि ये चीज़ देखकर या वो चीज़ सुनकर वो हक्का बक्का रह गया। इसी हक्का बक्का रहने को हम English में कहेंगे scared out of one's wits. Example देखते हैं। The sudden loud noise scared me out of my wits. जो सडन अचानक से लाउड नॉइज तेज आवाज आई उसे सुनकर मैं हक्की बक्की रह गई। अगला इमोशन है nervousness यानी कि घबराहट, और उसके लिए सबसे बेस्ट ईडियम है बटरफ्लाईज इन वंस स्टमक। अब इसका मतलब ये नहीं कि मेरे पेट में तितलियां हैं, ये अपने nervousness को डिस्क्राइब करने का एक ईडियम है, एक फीलिंग है। सो एग्जाम्पल देखते हैं। Before the interview I had butterflies in my stomach. Interview से पहले मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो गई थी, बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। हमारा अगला इमोशन है frustration, यानी कि आप जब बहुत ज़्यादा इरिटेटेड होते हो किसी बात को लेकर, ठीक ऐसे, और तब आपका मन करता है कि आप अपने बॉल नोच लो। सो, इसके लिए हम इस ईडियम का यूज़ करेंगे tear one's hair out. Example देखते हैं। Dealing with the technical issues made me want to tear my hair out. तो जब मैं टेक्निकल इश्यूज से डील कर रही थी तो मैं बहुत ज़्यादा इरिटेटेड और फ्रस्ट्रेटेड हो गई थी, और इसीलिए मेरा मन कर रहा था कि मैं अपने बाल नोच लूँ। अगला इमोशन है curiosity, यानी कि जब आपको किसी चीज़ को जानने के लिए या बताने के लिए बहुत ज़्यादा बेचैनी होती है, बहुत ज़्यादा बेताबी होती है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे इस फ्रेज का, दैट इज़ इची फीट, यानी कि पैर में खुजली सी होने लगती है। सो एग्जाम्पल है whenever she hears a secret she gets itchy feet to know more. जब भी वो किसी सीक्रेट के बारे में सुनती है तो उसे बेताबी होने लगती है, बेचैनी होने लगती है उसके बारे में और ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेने की। अगला इमोशन है शक, यानी कि suspicion. जब आपको लगे कि दाल में कुछ काला है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे इस ईडियम का स्मेल अ रैट। इसका मतलब ये नहीं कि हम किसी चूहे को सूंघ रहे हैं, but that is again a feeling to express कि दाल में कुछ काला है। एग्जाम्पल देखते हैं। When the students started bunking English classes, I began to smell a rat. Students ने जैसे English classes bunk करना शुरू किया, मुझे समझ में आ गया कि दाल में कुछ काला है। हमारा अगला इमोशन है sympathy, यानी कि सहानुभूति। उसके लिए हम सिंपल फ्रेज यूज करेंगे फील समवन्स पेन, यानी कि किसी के दर्द को महसूस करना, फील करना। Example, I can feel your pain, I have been through a similar situation. मैं तुम्हारा दर्द महसूस कर सकती हूँ, फील कर सकती हूँ, क्योंकि मैं भी इस सेम सिचुएशन से गुजर चुकी हूँ। और आज का हमारा आखिरी इमोशन है hope, यानी कि उम्मीद, और इसके लिए हम इस ईडियम का यूज करेंगे कीप वंस फिंगर्स क्रॉस्ड, यानी कि जब हमें किसी चीज़ की उम्मीद होती है या हम hope करते हैं तो हम इस तरह से कह सकते हैं let's keep our fingers crossed that it doesn't rain. हम उम्मीद करते हैं कि आज बारिश ना हो।
आज की वीडियो में हमने सीखा कि अपने इमोशंस को English में कैसे एक्सप्रेस करेंगे। अगली वीडियो में हम सुबह से लेकर शाम तक English बोलेंगे, यानी कि अपने डेली रूटीन को डिस्क्राइब करेंगे, वो भी English में। Stay tuned.
अगर आपका भी अच्छी English बोलने का सपना है ताकि आप अच्छी जॉब पा सको, अच्छे पैसे कमा सको, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा फुल spoken English course, जिसमें मैंने बिगिनर लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक स्टेप बाय स्टेप English सिखाई है और बोलने की प्रैक्टिस भी करवाई है। इसमें आपको रिकॉर्डेड लेसन्स मिलेंगे और साथ ही साथ लाइव क्लासेस ज्वाइन करने की ऑप्शन भी है। इसमें आपको नोट्स मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस ग्रुप होगा जिसमें स्टूडेंट्स ऑडियो और टेक्स्ट मैसेजेस में प्रैक्टिस करते हैं ताकि आपका फ्लुएंट English बोलने का सपना सच हो सके। आपके प्यार से मुझे इंडिया का most trusted online English coach का अवार्ड मिला है और इसी प्यार के लिए कह रहा हूं कि ये कोर्स जरूर ट्राई करो, आपकी लाइफ चेंज कर देगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिटेल्स फिल कर दो, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट कर लेगी या फिर आप Awal English dot com पर जाकर ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर होना है सफल तो फॉलो अव्वल।